जय माता की सभी भक्तों को, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि सभी जो हैं सुरक्षित ही हैं और माँ जगत जननी माँ अम्बे की कृपा भी सदैव आपके ऊपर बनी रहे, यही दिल से कामना। तो आप सभी के प्यार से ही और माँ दुर्गा के आशीर्वाद से फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गई हूँ। और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें मैं आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके कोई भी कार्य नहीं बन रहे हैं, आपके कार्यों में जो है रुकावटें आती हैं, आपके हर कार्य में जो है अड़चने आती हैं, आपका जो है बनता हुआ कार्य अचानक से बिगड़ जाता है या बनता ही नहीं है कोई भी कार्य, तो आपको माता रानी को कौन सा ऐसा भोग लगाना है मैं बता रही हूँ आपको। माँ काली को ये भोग अर्पित कीजिए। लगातार सात शनिवार आपने ये उपाय करना है। आपके रुके हुए काम, बिगड़े हुए काम, कामों में रुकावट आना, ये सभी की सभी जो है दूर हो जाएगी। माता रानी जो है आपकी हर मनोकामना को पूर्ण करेगी। किस तरीके से ये भोग दिया जाता है और किस विधि से आपको देना है, कब, कैसे और कहाँ देना है, ये सारा आपको बताऊंगी। तो मेरे साथ अंत तक बने रहना, तभी आपको सारी वीडियो समझ भी आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें। चैनल पे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को जरूर Subscribe कीजिए ताकि आप तक जो है वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे और माता रानी से जुड़ी हुई जानकारियां आपको मिलती रहे। बात करेंगे भोग के बारे में। भोग जो है, जब भी आप अपने देवी देवताओं को भोग देते हो तो आप अपनी मनोकामना भी जरूर बोलते होंगे। आप जो है उनको विशेष दिनों में भी भोग लगाते हैं। बहुत ही गहरा जो है संबंध होता है भगत का भगवान के साथ, और भगत जो है अपने भगवान को खुश करने के लिए, उनकी कृपा के लिए जो है लगातार भोग भी लगाते हैं। तो बात करेंगे, अगर बने हु बनते कार्य बिगड़ जाते हैं या बनते ही नहीं है आपके कार्य, आप बहुत कोशिश करते हैं फिर भी आपके कामों में जो है विघ्न आ जाता है, रुकावटें आ जाती है, तो आपको शनिवार के दिन जो है माता काली का ये भोग अर्पित करना है। आपके आसपास जहाँ भी काली मंदिर है, जहाँ भी आपके नज़दीक जो है माता काली का मंदिर है, अगर दूर है तो शनिवार की शनिवार ही आपको ये उपाय करना है। आपने एक तो वहां पर जाकर जो है चौमुखा तेल का दीप लगाना है, सरसों के तेल का दीप का दान करना है और आपने एक मीठा पान लेना है, पांच पतासे लेने हैं, सात लौंग लेनी है, दो जो है आपने मोटी इलायची लेनी है। अब आपने ये क्या करना है, एक पान का पत्ता लेना है। एक पान का पत्ता लेकर जो है आपने जैसे ही दीपक लगा देना है आगे, और जो है उसके ऊपर आपने पान का जो भोग है, मीठा पान है वो रखना है, जो पतासे हैं वो रखने हैं, इलायची है वो रखनी है और लौंग भी आपने उसी के ऊपर रख देने हैं। और माता रानी के आगे इस तरीके से आपने जो है हाथ में लेकर प्रार्थना करनी है कि हे माँ, मेरे कार्यों में में जो भी रुकावटें आती हैं या मेरे कार्य में जो भी विघ्न आ रहे हैं या मेरी मनोकामना पूर्ति हेतु जो है मैं ये भोग लगा रहा हूँ या लगा रही हूँ, तो मेरा भोग जो है स्वीकार कीजिए, मेरी मनोकामना को पूर्ण कीजिए। उसके बाद जो है आपने माता काली के आगे जो है ये भोग रख देना है और जो है दीपक को प्रज्वलित कर देना है। दीपक से जो है माँ काली की आरती कीजिए, हाथ में लेकर जो है माँ काली की आरती करनी है और आरती करने के बाद उस दीप से थोड़ा सा तेल आपने लेना है और अपने मस्तक पर आपने मसल देना है, अपने माथे पर लगा दीजिए या अपने सिर पर आपने जो है लेना है और लगाना है। उसके बाद जो है आपने माता की आरती कर दी है, माता का जो है ध्यान करके अपनी मनोकामना बोलनी है। लगातार सात शनिवार को आप ये उपाय करेंगे और करने के बाद जो है आपने माता काली का कोई भी विशेष मंत्र जो है आपने उठा लेना है, उस मंत्र का आपने जाप करना है। ओम क्रीम कालकाय नमः, इस मंत्र का भी आप जाप कर सकते हैं। अगर आप कोई और मंत्र माता काली का जाप करते हैं तो उस मंत्र का भी आप जाप कर सकते हैं। और उसके बाद जब आपका सात दिन मतलब सात शनिवार कंप्लीट हो जाते हैं तो लास्ट शनिवार को आपने जो है माँ काली के आगे एक नारियल लेना है, जो जटा वाला नारियल होता है, पानी वाला, उस नारियल को पहले छील लेनी है, उसकी जटाएं जो है अपने हाथों से ही छीलनी है। छीलने के बाद उसकी भेंट जो है आपने मंदिर में ही देनी है और उसका प्रसाद पूरे मंदिर में जितने भी लोग हैं या घर पे लोग हैं उन सभी को बांटना है अपनी मनोकामना पूर्ति होने के बाद। ये उपाय करके देखिए, आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। जो भी विघ्न आपके कार्य में आते हैं वो दूर हो जाएंगे। विघ्न हरण वाली जो है माँ काली है और कलयुग की जागृत देवी है, इनको प्रसन्न कीजिए। आपके कार्य में कोई भी रुकावटें ना तो आएगी ना कभी आ सकती है। तो माता काली का ध्यान करके जो है इस भोग को लगाइए। भोग से जो है आपके भोग से माता काली बहुत ज़्यादा प्रसन्न होगी और शीघ्रता से आपकी मनोकामना पूर्ण करेगी। चलिए, जय माता।